नमस्कार, आप देख रहे हैं filmibeat. Ex manager Disha Salian की मौत से घबरा गए थे Sushant Singh Rajput, बार बार कर रहे थे गूगल सर्च। क्या है ये खबर, आइए आपको बताते हैं। सुशांत सिंह की मौत पर अब कई नई चीजें सामने आ रही हैं। उनके पिता ने Rhea Chakraborty के खिलाफ पटना में रिपोर्ट दर्ज करवाई है। F I R में उन्होंने लिखा कि सुशांत को डर था कि रिया उनके एक्स मैनेजर Disha Salian की मौत के केस में उन्हें न फंसा दे। सुशांत की मौत के बाद ये भी सामने आया था कि सुशांत ने सुसाइड से पहले कई बार गूगल चेक किया था। सुशांत की फैमिली के लॉयर ने यह भी कहा कि वो दिशा की मौत से भी बेहद परेशान थे। Rhea Chakraborty पर केस होने के बाद सुशांत के पिता के वकील विकास ने कई चौंकाने वाले खुलासे किए हैं। विकास ने बताया कि दिशा की मौत का सुशांत की मेंटल हेल्थ पर काफ़ी असर था। उन्होंने एक इंटरव्यू में बताया कि सुशांत को डर था कि उन्हें इस मामले में फंसा ना दिया जाए। ये बात भी सामने आ चुकी है कि वो लगातार गूगल चेक कर रहे थे। विकास ने बताया कि पहले रिया गई, फिर उसी रात Disha Salian की मौत हो गई। खबरों की माने तो सुशांत की पूर्व मैनेजर ने सुसाइड कर लिया। इस सिचुएशन से सुशांत की घबराहट और बढ़ गई थी कि कहीं दिशा की मौत के केस में उनको फंसा ना दिया जाए। वो इसी वजह से लगातार गूगल चेक कर रहे थे। रिया ने सुशांत का नंबर ब्लॉक कर दिया था, जिस वजह से वो और भी परेशान थे। वकील विकास ने यह भी कहा कि सुशांत की मेंटल कंडीशन को देखते हुए क्या रिया को उन्हें इस तरह छोड़कर जाना चाहिए था। रिया के फोन नंबर ब्लॉक करने की वजह से भी वो बेहद परेशान थे।